हमने भी ले लिया है वीवो का V30, जो आप देख सकते हैं ये कौन सा कलर है, इसमें क्या-क्या फीचर है, इसका कैमरा काफी कमाल का है, इसलिए मैंने इसे लिया है। तो चलिए मैं आपको Unboxing करके दिखाता हूँ कौन सा कलर है, इसमें कितना जेबी रैम है, कितना जेबी मेमोरी है और क्या-क्या फीचर इसमें मिलता है, चार्जर कितना वाट का मिलता है और इसमें और भी क्या-क्या फीचर है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं Unboxing करके। इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और मैंने इसे कितने में लिया है सऊदी अरब में, सभी चीज आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम इसे Unboxing करते हैं, इसे काटते हैं। यहाँ से देख सकते हैं ये सील पैक है, तो इसको हटाते हैं और हटाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ हमारा मोबाइल कौन सा कलर है, कैसा दिखता है। तो यहाँ से हम इसे ओपन करते हैं। ओपन हो जा रहे भाई, ओपन हो चुका है। तो यहाँ से हम इसे निकालेंगे। निकालने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा मोबाइल है और मोबाइल को यहाँ पे बहुत आसानी से, बहुत आराम से हम निकालेंगे। अरे बाबा निकल जा, कि डायरेक्ट इधर से हम निकालेंगे, ये वाला ऑप्शन है, इसे हम फाड़ेंगे। अरे बाबा ये तो बहुत हार्ड चिपका हुआ है, तो इसे हम साइड में रखते हैं। साइड में रखने के बाद ये देख सकते हैं, ये फिनिशिंग आप आसानी से देख सकते हैं। और ये बैक साइड है, बैक साइड भी काफ़ी कूलिंग है और ये जो देख सकते हैं काफ़ी पतला है। और यहाँ पे इसे हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ ये किस तरह का दिखता है। ओपन हो जा रहा है भाई, ओपन हो रहा है। ये देख सकते हैं वीवो 5G। और जब तक ये ओपन हो रहा है, जब तक हम इसमें देखते हैं यहाँ पे क्या-क्या दिया गया है, तो इसे साइड में रखते हैं। साइड में रखने के बाद यहाँ पे इसे हम निकालते हैं। ये तो कुछ नहीं है, ये रखने के लिए दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे कवर भी मिला है। वाह, कवर तो नॉर्मल आता है, कोई ख़ास नहीं होता है कवर। तो ये कवर है और ये मोबाइल भी यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद यहाँ पे आप भाषा सेट कर सकते हैं। यहाँ से उर्दू, अरबी, इंग्लिश जो भी भाषा आप चाहते हैं वो इसका सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसका जो प्रेम पत्र है, लव लेटर है, काफ़ी लंबा चौड़ा कहानी है अरबी में और इंग्लिश में, तो ये आपका दिल करे तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इसे हम साइड में रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या है। ये फिंगरप्रिंट है और ये टाइप सी क्या क्या दिया गया है इसमें, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद इसे भी हम साइड में रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या दिया गया है ये देख सकते हैं। केबल काफ़ी मजबूत है, टाइप सी है और इसका वायर भी लग रहा है मोटा है। उसके बाद यहाँ पे ये देख सकते हैं ये दिल वाला सिम ट्रे है, यानी सिम निकालने वाला और डालने वाला है। उसके बाद इसे भी हम साइड में रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये चार्जर है, ये चार्जर काफ़ी बड़ा चार्जर है और ये कम से कम 80 वाट का होगा। मुझे किधर लिखा हुआ है, कहीं लिखा हुआ था। तो ये चार्जर यहाँ पे 80 वाट का लिखा हुआ है। तो ये काफ़ी लंबा चार्जर है, ये देख सकते हैं काफ़ी लंबा चार्जर है। तो इसे हम साइड में रखते हैं। उसके बाद अपने मोबाइल को हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखते हैं क्या क्या इसमें ऑप्शन मिलता है मुझे। फटाफट मैं इसे सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली आप लोग देख सकते हैं हमारा मोबाइल सेटअप हो चुका है और ये काफ़ी प्रीमियम लुक है, काफ़ी कमाल का है। तो यहाँ पे आप कैमरा भी देख सकते हैं, कैमरा काफ़ी मस्त है। ये इसका कैमरा रिजल्ट आप देख सकते हैं, काफ़ी मस्त है कैमरा का लुक और ये देख सकते हैं। उसके बाद मैंने एक फ़ोटो लिया है, यहाँ पे लाइटिंग बरोबर नहीं है, फिर भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा डिटेल्स आया है और कमाल का कैमरा है। सामने का ये 50 मेगापिक्सल का कैमरा है और ये पीछे का भी ये दो कैमरा है, ये दोनों 50 50 मेगापिक्सल का है। और ये लाइट है, ये रिंग लाइट है, ये जलता है। तो यहाँ पे जलने का क्या सिस्टम है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे का लाइट भी जल गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लाइट जलता है तो काफ़ी अच्छा सेल्फी आता है, ये काफ़ी अच्छा लाइट है। और इसका कलर भी चेंज होता है, यहाँ से आप कलर भी चेंज कर सकते हैं, जैसा जैसा करेंगे उसी हिसाब से कलर चेंज होता है। देख सकते हैं ये उसी हिसाब से कलर चेंज होता है, वाइट, ब्राउन, ग्रीन, यहाँ से कलर चेंज करने वाला ऑप्शन है। तो काफ़ी अच्छा कूलिंग है इसमें। और ये मोबाइल मैंने सत्रह सौ निन्यानवे रियाल में लिया है मकतब जरीर से। तो आप भी अगर चाहते हैं तो ये मोबाइल ले सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा है और मुझे पसंद आया। और आपका अगर बजट है, आप वीडियो वीडियो बनाते हैं, टिकटॉक हो, इंस्टाग्राम या कोई भी चीज़ बनाते हैं तो आपके लिए सही है, क्योंकि सेल्फी कैमरा इसका हार्ड है। और यहाँ पे सिम डालने वाला है और इसमें चार्ज करने वाला और एयरफोन साथ में है यहाँ पे। और ये पिकर है और क्या क्या है यहाँ पे कुछ नहीं लग रहा है, यहाँ ये भी पिकर है क्या है पता नहीं। तो ये चीज़ आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि आप लोगों के प्यार मोहब्बत की वजह से मैंने ये मोबाइल ले लिया। उसके बाद ये कवर है, कवर लगाकर देखते हैं कवर लगाने के बाद कैसा फीलिंग आता है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। कवर लगाने के बाद कैसा ये दिखता है, तो ये देख सकते हैं काफ़ी पतला है ये मोबाइल, काफ़ी पतला है। कवर लगाने के बाद भी ऐसा लगता है कि ये कुछ नहीं लगा हुआ है, ये काफ़ी पतला है, देख सकते हैं। और ये कैमरा को बचाने के लिए ये ऊपर थोड़ा निकला हुआ है, सही है।